नमस्कार दोस्तोस मैं आपको बताने वाला हूँ कि एज चार पाई इकसे भरती हैं यह Sबी चार पाई आपको सुरू gouvernement्याती हैं Huge तो भी मैं आपको बता रहा हूँ तो बताने से पहले दोस्ता आपसे रिक्वेस्ट है कि यदि आप हमारे चैनल पे नए हैं तो रैड कलर के सास्कामेटर पे क्लिक कीजिए और बैल का बटन दबाईए ताकि आने वाली वीडियो आपको सबसे पैदे मिल से तो देखिए अंकल जी आपको बता रहे हैं तो यह डबल रसी एक साथ ले रहे हैं और टोटल रसी हैं इसमें यह हमारे दस रसी हैं देखो इस प्रकारशे माई गूती जाती है अलग डिजैन की माई गूत के बता रहे हैं आज आपको बहुत यह आसानी से आप देख सकते हैं और यह पूरी चारपाई किस प्रकारशे भरेंगे वो सभी चीज़ आपको बताई जाएगी और ताना भी कैसे खहन्सते हैं वो भी आज आपको दिखाये जाएगा कि बाच से दोस्तों कमेंट आ रहे थे कि ताना कैसे खेंचते हैं माई कैसे गुथते हैं वह एक और चीज दोस्ता आज आपको बताई जाएगे किस प्रकार्शे माई कुथते हैं ताना खेंचते हैं जूम करके मैं आपको दिखा देता हूं देखो एक बार आज इस तरफ लेड़ना रसी एक बार इस तरफ लेड़ना है इस प्रकार्शे आपको यह माई गुथ नहीं बहुत ही आसानी चाप देख सकते हैं तो इस प्रकार दोनी तरफ आई कि आप देख पा रहे हैं यह माई हमने गुथ दिये और इसको फिर आप इस प्रकार सेरे करकर आपको यहां से यह बांदनी है बहुत ही डिजाइंब कर आपको चारपाई बनाए के बताई जाए कि एक्दम आप देख सकते हैं कि इस प्रकार से बनाए जा रही है इस प्रकार्शी इसको रसी को कर दिया जाएगा अब यह दूसरी तरफ भी आपको दिखा दिया जाएगा कि किस प्रकार्शी रसी देखो इस प्रकार्शी इसको लेकर रसी को थोड़ा बढ़ लगा दिया जाता है इसमें इस परकार से इसको निच्चे से लेकर और इस तरब से लेकर आपको इसको बांद देनी है ताकि पूरी तरह से बाई के मजबूत हो जाई है इस परकार से बांद देनी है आपको यह माय इगूत कर दोनों में चार पाई में आप दिखा दिया है अब आगे तानक कैसे खंसते हैं वह भी दिखाए जाएगा आपको इसके सेंटर में लेकर आपको इस परकार से रसी बांद देनी है पुड़ा इसमें बढ़ लगा दिया जाता है देखो इस परकार से और फिर इस रसी को बांद दे जाता है ताकि यह बल लिकने नहीं नहीं बांद दीजिया इस परकार से बांद सकती और यह दोनी तरब से बराबर बराबर आपको इस पेस रखना है दोनी जो इस पेस देखो ना आपकर आपको इस परकार आपको इस पर बराबर करना है इस परकारशे नोए आपको बराबर रखना इंव दाउनी डालें गे हुआ पांगे ता यहां एप में हमने तानाखेंच और एक में हम त्हा जीन हैं कि इस थी हम एक क्या साथ हम तीन रसी चलाएंगे में आगा कि आपने पहले साल छोगा आज तीन रसी क आदव साल जैं डेंगे की वे यह पर काल पर नहीं झाल लुटर कि अब यहां भांध है इता है आपको रसी ये लेनी है अब देखो इसमें इस परकारशे ये खाट आप इस परकारशे बनेंगे ये खटिया कैसे बिनते हैं वो दिखाई जा रही है आपको एक साथ इसमें तीन रसी एक साथ चल रही है हम लोग एक एक रसी करते हैं आगसी Jeffrey आफकी खेस्ट जारा जारी है । इस प्रकार्श चाहिए कुपको बना सकती है पोर्भभभभ हं चो इक नो कड़ी आख़ा आपको बना बता हैंकि नो कड़ी एक खाट किस प्रकार्शन बनाई गाती है इसलिए हमने 3 रसी साथ चल रहेंगे हैं हमारी और इसमें कीतने रसी आपको डालनी है वो भी मैं बता दूगा तो सबसे पहले कम से इसमें आपको 18 रसी करनी होंगी यह 18 रसी आपको लेनी होंगे गिन के आपको नो-ग्राष्य दवानी हैं, इस परकार्ष इख वाता है हैं, आपको यह ग्छोड़ बसा हो जाएका देखु होको तो जो हमारी रसी है यह नो नो रसी लेनी आपको और इसमें एक साथ या आपको तीन रसी दे दी जाएंगी बहुत ही आसानी से देख सकते हैं देखो तीन रसी एक साथ ही लगा देगी और यह नो रसी हमारी यह टोटल हमारी अठारा रसी हो गई और इसमें टोटल आपको नो रसी लगानी होगी यह नो रसी हो जाएंगे नो रसी के बाद में फिर आपको नो रसी लेनी है और नो उठाकर नो दबानी है देखो फिर हमने यह नो रसी हो गई हमारी पूरी फिर यह नो रसी लिए हमने नौ दबाई नौ उठाई ए नौ दुणे अठाणर रसी उठाई फिर आगे 9 रसी दबाईए तो इस परकार आपको फिर इसमें फिर बी práुशे करें यह थे 9 रसी कर दिये तो इस परकार से 9 लौ कड़िया की खाट रहा है वह बनेंगे आप आप आसा निशी देख सकते हैं कि कई दोस्तों में बताया कि किस प्रकार शे हम नो कड़िया के खाट बरेंगे वही मैं डिजाइन दिखा रहा हूं आपको तो देखो हमने दो फाटा बन दिया है इसको दो फाटा बोलते हैं दो फाटा में हमने नो नो रसी डाली है अब यह तीसरा फाटा चलोगा यह भी हमने नो रसी दबाई है फिर नो रसी दबाई है यह हमारा जी बोलते हैं बीच में इसको फिर यह नो रसी उठाई नो सकता हूं आप देख लिए किस प्रकार्श आपको बनानी है यह एक एक रसी के बारे में आप देख सकते हैं तो दोस्तों देख पारे हैं हमने यह पांच फाड़े हैं यह सभी भर दिये और चेटा पाड़े में आपको क्या करना पड़ेगा यहां पर नो दबा के नो उठाई आपको यह चैठा नमर पाड़ा में उठाना पड़ेगा उससे पहले आप यह देख सकते हैं बहुत यासानी से शिरफ आपको नो दबानी नो उठाणी नो दबानी और बीच में आपको यह 18 रसी उठाणी और दबानी पड़ेंगे आगे कैसे करेंगे वह मैं आपको बता आपको दिखा रहेंगे वह दोस्तों नो कड़िया खाट हम कैसे बरेंगे वह मैं आपको दिखा रहा हूं आज कि किस प्रकारशे यह भरनी है तो इसमें आगे आप देख पा रहे हैं यह पूरा जी हमारा 18 रसी का यह 18 रसी उठाणी और बाकी दर्शे आप देख पा रहे हैं यह नो दबाई नो उठाई नो दबाई नो उठाई फिर यह नो दबाई और यह 18 यह 18 रसी हमने उठा दिये पी हिसी प्रेकार के design शुरू हो जाएगे आपके पास मने आज़ेंगे आगे कि इस प्रइक कीस प्रइघ्ट से बनेगी वह सभी चीज में मैं आपको दिखा दूँगा कि कि आप देख पारे है हमारा हर थाड़े में आप अलग अलग lack design होगी आपके को है कि किस प्रकार से डीजाइन बनानी है वह आप देख लीजिए और यह देखो उससे आगे डीजाइन फिर हमने फाड़ा फाड़ा है यहां पे फिर नो रसी पूरे अत्ते मतलल आगे का फाड़ा शुरू करना पड़ेगा फिर यहां सेंटर में फिर हमने वही छह रसी दबाई रखत लिए कि भागे नो उठाए इदर नो इदर लिए आप यहांसे रहे से सैंटर का देख पार यह चाहिसा अगह variety उससे प्रकार करके मैं दिखा देता हूं पूरी चार पाई आप आसा नीशे देख सकते हैं फिर भी मैं आपको जूम करके दिखा देता हूं यह सिर्फ हमने यहां से डिजाइन शुरू की थी यहां से हमारी यह इसमें कुछ नहीं पहले हम यह च्छे दबाएंगे फिर यह बारा रसी फिर life एक चारएंगे इस प्रकार्श फिर यह चैज ó उठाएंगे यह इस प्रकार्श की अपिर एक फादा में वह चैक्री यह आपको देख लेटे हां कि यहा से बनता भी आपको दिखा रहें किस प्रकार से आपको रसी डालनी है कि आप आसानी से डेख सकें मैं आपको इस तरब भी दिखा देता हूँ कि आपको बनने में आसानी रही आपको जूम करके देख लिजए आसानी से तो आपके बीच में भी ये डिजाइन डाल सकती है सरू में ये फाड़ा हमारे है ये फाड़ा आप देख सकते हैं इस प्रकारशे ये चल जाएगे आपकी तो ये लहर के आपको चार पाई बन जाएगी तो इस प्रकारशे आपको इस चोकी बैठेगी चारू सेंटर में देखना आप इस प्रकारशे चोकी हैं बढ़ा सकती है चारूतर आपके देख पारे हैं यह लहर आपके चारूतर प्चलेगे फिर यह दूसरी यह तीसरी इस प्रकाशी लहर आपको चलेंगे दोस्तYour आपको एक बात वज़ाते हैं सिर्फ यए सेंट्र में थोड़ा आपको ध्यान रखना है उससे पीछ आपको नो रसी दबानी है 9 रसी उठानी है नो दबानी है यह आप इसटार्टami करेंगे। से लेकर यहां तक आपको नो दबानी नो ठाणी है शिरब यहां जो हमारा सेंटर यहां रस्यापकी कम बत्ती होंगे और यहीं से डिजाइन शुरू होती है वो आगे तो आप यह डिजाइन देख पर इसमें नो ही रस्यापको दबानी झाल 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 तो दोस्तों इस प्रगार्षिय पूरी चाहरपई आप बना पाएंगे। इसमें देखो दावड़ी भी हमने अभी डाल दिये। इसमें खास बात को द्यान रखना है। यह खाली अथा मैं न है यह रहे थांगा जोटाएं इसी सब्सक्ति विख्यृ लेखे लेखे हुख तो तो इस प करफे ने बना सकते हैं और ठannée बनारे के लिखे लिए आप तंप लिगिना हुआ लीत हरा यह पड़ा था फ़टा में यह रस्य हमने कोई डावन डाल दिये तो इतने लगभगए फाड़े होती है और इसी प्रकार शेट डीजाइन आप बना कर देख सकते हैं इसलिए मैंने आपको पूरी डीजाइन दिखाई हैं तो आसा करता हूँ कि दोस्ते मेरी वीडियो आपको पसंदा ही होगी यदि वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक, शेर और सब्सक्राब करना नहीं भूलें तो आज की वीडियो में इतना ही किरम आपको लें नई वीडियो लेकी राजिर होगा तब तक के लिए जय हिन जय भारत